हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में कंपैरिजन करेंगे स्नैपड्रैगन 680 के प्रोसेसर में और मीडियाटेक जी एटी फाइव में। देखते हैं कि बेस्ट कौन सा है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं लॉन्च डेट से। तो स्नैपड्रैगन लॉन्च हुआ है 2021 में, मीडियाटेक लॉन्च हुआ है 2020 में। बात करते हैं सीपीयू स्पीड की। तो स्नैपड्रैगन में आपको देखने को मिलते हैं चार प्लस चार कोर, जो चार कोर मिलते हैं ए सेवेंटी थ्री के साथ two point four gigahertz octa core की स्पीड से है, और जो चार कोर मिलते हैं ए फिफ्टी थ्री के साथ एक पॉइंट आठ गीगाहर्ट्ज़ ओक्टा कोर की स्पीड से है। और जो मीडियाटेक है इसमें आपको जो दो कोर मिलते हैं ए सेवेंटी फाइव के साथ two point zero gigahertz octa core की स्पीड से ही, जो छः कोर मिलते हैं ए फिफ्टी फाइव के साथ एक पॉइंट आठ गीगाहर्ट्ज़ ओक्टा कोर की स्पीड से है। और दोनों में ही आपको sixty four bits octa core का प्रोसेसर देखने को मिलता है। बात की जाए जीपीयू की तो स्नैपड्रैगन का मिलता है आपको 610 का, मीडियाटेक का है माली का जी बावन एम सी टू का। बात करते हैं सीपीयू प्रोसेसर की तो स्नैपड्रैगन में आपको मिलता है सिक्स नैनोमीटर, मीडियाटेक में है ट्वेल्व नैनोमीटर। और आपको पहले ही बताया कि जितना भी नैनोमीटर कम होता है उतना ही बैटरी पैक आपको ज़्यादा मिलता है। बात करते हैं रैम सपोर्ट की तो दोनों में सेम है, dual channel L P D R four X का सपोर्ट मिलता है। और स्नैपड्रैगन में आपको इक्कीस सौ तैंतीस मेगाहर्ट्ज़ की स्पीड मिलती है, सोलह जी बी की रैम मिल जाती है। मीडियाटेक में आपको अठारह सौ मेगाहर्ट्ज़ की स्पीड मिलती है और आठ जी बी की रैम देखने को मिलती है। मेमोरी सपोर्ट सेम है दोनों का। और अब बात कर लेते हैं इसकी वीडियो सपोर्ट की तो स्नैपड्रैगन में आपको फुल एच डी प्लस मिलता है, two K four K video recording का ऑप्शन नहीं है। और मीडियाटेक में आपको टू के वीडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन मिलता है थर्टी एफ पी एस पर। बात करते हैं कैमरा सपोर्ट की तो स्नैपड्रैगन में आपको सिंगल कैमरा मिलता है सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का, मीडियाटेक में आपको सिंगल कैमरा मिलता है फोर्टी एट का। कैमरा सपोर्ट में स्नैपड्रैगन बेस्ट है। बात कर लेते हैं डिस्प्ले सपोर्ट की तो स्नैपड्रैगन में आपको मिलता है full H D plus, nineteen hertz का रिफ्रेश रेट मिलता है। मीडियाटेक में है only full H D plus, दोनों में है कनेक्टिविटी फोर जी की। बात करते हैं इसके स्कोर की तो स्नैपड्रैगन का स्कोर आता है दो लाख से ज़्यादा, मीडियाटेक का स्कोर आता है दो लाख पाँच हज़ार से ज़्यादा। स्कोर थोड़ा सा मीडियाटेक का ज़्यादा है, ज़्यादा डिफरेंस तो नहीं है दोनों में वैसे। जैसे कि कैमरा सपोर्ट में स्नैपड्रैगन बेस्ट है, वीडियो सपोर्ट में मीडियाटेक बेस्ट है। और अब बात कर लेते हैं इसके गीकबेंच स्कोर की तो स्नैपड्रैगन में आपको स्कोर मिलते हैं तीन सौ इक्यावन, मल्टीपल जो कोर मिलते हैं वो है तेरह सौ प्लस में। मीडियाटेक में जो सिंगल कोर मिलते हैं तीन सौ अट्ठावन और जो मल्टीपल कोर है बारह सौ पैंसठ। और ये था कंपैरिजन दोनों प्रोसेसर का। और आपको दोनों में से कौन सा बेस्ट लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।